So children, let's continue with the last topic of the chapter titled as बातचीत करने के फायदे क्या हैं, इंपॉर्टेंस क्या है, बेनिफिट भी बोल सकते हैं आप COMMUNICATION का। बिना COMMUNICATION के मोटिवेशन करना बच्चों क्या प्रैक्टिकली पॉसिबल है children? Is it practically possible to motivate without talking?
No sir.
No. तो भाई मोटिवेशन करने के लिए COMMUNICATION होना बहुत जरूरी है। अगर डिस्प्यूट हो जाए वर्कर्स और एम्प्लॉय के बीच में रिगार्डिंग सैलरी, वो स्ट्राइक पे चले गए, तो आप जब तक कम्युनिकेट नहीं करेंगे तब तक कोऑपरेशन नहीं होगा और इंडस्ट्रियल पीस स्टैब्लिश होगा नहीं। When you will tell them, train them how to do the work better, their efficiency won't be increased. Decision लेना है तो कम्युनिकेट करना पड़ेगा, leadership के लिए भी कम्युनिकेट करना पड़ेगा, और ऊपर ही हमने पढ़ लिया promotes cooperation as well as coordination children. तो just put the heading in your copies, importance of COMMUNICATION, और एक एक करके पढ़ना स्टार्ट करते हैं। फॉर्मल हो चाहे इनफॉर्मल हो चिल्ड्रन, डेमोक्रेटिक हो, लजीज फेयर हो, ऑटोक्रेटिक हो, पार्टिसिपेटिव हो, कुछ भी हो, मोटिवेशन अगर आपको करना है एम्प्लॉयज का, उनके मोरल को बूस्ट करना है, कुछ भी उनको अच्छा बताना है कि भाई आपने बहुत अच्छा काम किया पिछले छह महीने, आपकी वजह से कंपनी का आउटपुट बढ़ गया, फैक्ट्री का आउटपुट बढ़ गया, कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ी है, तो आप सबकी सैलरी में दो प्रतिशत का हाइक है और आपको ये बोनस मिल जाएगा कैश में within fifteen days. So it is a source of motivation. तो इनफॉर्मल COMMUNICATION होगा तो सोशल गैदरिंग, सोशल अपग्रेडेशन होगा। एक एम्प्लॉय दूसरे एम्प्लॉय की हेल्प भी कर सकता है विदाउट रूल बेसिकली। फॉर्मल के केस में हम जब बोनस अप्लाई करेंगे, बोनस प्रोवाइड करेंगे, तो एम्प्लॉयज में be able to work better, ज्यादा फोकस रहेंगे। तो formal COMMUNICATION makes them more participative, sense of belongingness लेके आएगा, और इनफॉर्मल COMMUNICATION उस काम को भी करवा देगा जो एक एम्प्लॉय खुद तो नहीं कर पा रहा था, बट किसी की हेल्प की वजह से he was able to update it children. Got it understood well? कोई क्वेरी है तो please ask. Let's continue. Promotes cooperation and industrial peace. Strike हो गई, एम्प्लॉय आपकी बात सुन नहीं रहा है, या कस्टमर्स की कोई कंप्लेंट है, suppliers are wanting their money quickly, shareholders are expecting dividend, government को चाहिए टैक्स, कम्युनिटी को चाहिए अच्छी गुड्स एंड सर्विसेज आपसे, और आप उनके लोगों को एम्प्लॉय कर लें, तो ये सब तभी होगा when you communicate it properly. तो वर्कर्स के साथ एवरी थर्टी डेज पे एक मीटिंग हो जाती है, जो भी वर्कर्स की प्रॉब्लम्स आप सुनते हैं, जो वर्कर्स को इंसेंटिव देना आप मीटिंग में डिस्क्लोज भी कर देते हैं। कस्टमर्स के साथ अगर उनके प्रोडक्ट में कोई डैमेज हो गया, वो कंप्लेन करना चाहते हैं, तो you should listen to them carefully.
अगर आपके सप्लायर्स टाइम पे आपको रॉ मटेरियल दे रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं, नहीं दे रहे यू कैन कंप्लेन देम, भाई डिले हो रहा है, प्रोडक्शन टंग जाएगा, गुड्स मार्केट में जाएँगे नहीं, पैसा आएगा नहीं, आपको टाइम पे मिलेगा नहीं, फिर हमको मत बोलिएगा। तो necessary things are to be talked with them. Shareholders expect करते हैं कि एनुअल जनरल मीटिंग जो हो रही है उसमें उनके लिए अच्छा डिविडेंड डिक्लेयर किया जाए, एंड गवर्नमेंट एक्सपेक्ट्स कि आप अपने फाइनेंशियल रिजल्ट्स को कम्युनिकेट करके उनको टाइम पे टैक्स दें, and community expects that goods and services जो दे रहे हैं उनकी क्वालिटी बेटर हो, and your organisation should act as a source of employment for the society basically. समझ में आ गई बच्चों बात, COMMUNICATION से कैसे लोगों को और कंपनी का भला होगा। मैनेजरियल एफिशिएंसी कैसे बढ़ेगी भाई? मैनेजरियल एफिशिएंसी तब बढ़ेगी जब हमारा सुपीरियर सुपरवाइजर फैक्ट्री का आउटपुट फिक्स कर देगा कि भाई इतना तुम्हें अचीव करना ही करना है, अकॉर्डिंगली वो इंस्ट्रक्शन इशू करेगा एंड किस पर्सन को क्या काम करना है। तो बच्चों इट्स गोल्स जो है, तो यहाँ ऑब्जेक्टिव्स की बात कर रहे हैं, इश्यूज, इंस्ट्रक्शंस एंड ऑर्डर्स, तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं और allocate jobs and fix responsibility. इन दोनों पॉइंट्स में बच्चों बातें हो रही हैं डेलीगेशन की, अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी की, और इंसेंटिव की बात हो रही है कि अगर आपने टाइम पे अपना टारगेट अचीव कर लिया you will be getting good incentives, और अगर टाइम पे टारगेट नहीं अचीव कर पाए तो भाई आपको इंसेंटिव नहीं मिलेगा। मैनी टाइम्स प्रमोशन की बजाय डिमोशन भी फेस करना पड़ सकता है। डिसीजन मेकिंग, अगर आपने टाइम पे सैलरी हाइक नहीं दिया एम्प्लॉइज को, टाइमली सेल्स रिपोर्ट आपको मिली ही नहीं ताकि आप देख सकते थे कहाँ पे प्रॉब्लम है, क्यों हमारी सेल नहीं बढ़ पा रही है, आपकी कंपनी कभी भी ग्रो नहीं करेगी। तो you need to take timely information. जैसे हम एग्रीकल्चर में बात करते हैं, हमारे किसान को लोन कब चाहिए? प्लोइंग के सीजन पे, हार्वेस्टिंग के सीजन पे। बट अगर प्लोइंग के सीजन पे उसको लोन मिला ही नहीं और बाद में लाख आप उसको करोड़ों रुपए दे दें, लेस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे दे दें children, will it be of any benefit to the employ? Sorry farmer. क्या फार्मर का कोई भी बेनिफिट होगा बच्चों अगर टाइम पे उसको पैसा लोन का नहीं मिला तो? आंसर
No sir.
बिल्कुल नहीं होगा। तो getting timely sales report and fix the target. यहाँ पे बात आती है कोऑर्डिनेशन की। आपने पढ़ा होगा CPC, critical path control children, and management by exception. हम टारगेट्स फिक्स करेंगे और उन टारगेट्स में कितना हमने अचीव किया, कितना नहीं अचीव किया, डिविएशन मैप करेंगे। तो अगर डिविएशन आप मैप नहीं कर पाए और अगर टाइमली सेल्स रिपोर्ट आपको नहीं मिली तो आप फर्दर कुछ भी काम नहीं कर पाएँगे सेल को बढ़ाने के लिए।
सिमिलरली एम्प्लॉय का परफॉर्मेंस अप्रेजल हो रहा है in the month of April. अगर आप अप्रैल में उसका प्रमोशन कर दें, उसको सैलरी हाइक दे दें, तो उसके लिए भी अच्छा होगा, बिकॉज अप्रैल में न्यू सेशन स्टार्ट्स, उसको अपने बच्चों की बुक्स कॉपीज खरीदनी है, तो salary hike will make him do his tax planning throughout the year properly children. और दिसंबर के महीने में अगर आप उसे दे रहे हैं प्रमोशन, कह रहे हैं अब तुम इस ऑफिस से दूसरी ऑफिस शिफ्ट हो जाओ, तो भाई उसके लिए फैमिली को ले जाना है, बहुत प्रॉब्लम की बात है। तो decision should not be taken very quickly, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट सही समय पे सही डिसीजन लिया जाए, that is very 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 important children. And the third last point children, effective leadership. कैसे आप इन्फ्लुएंस करेंगे पॉजिटिव बिहेवियर किसी भी इंसान के अंदर? Only when you speak something, that is effective leadership. तभी होगी जब communication ठीक होगा। एकदम मरी हुई आवाज में बोल रहे हैं, डर ही लग रहा है सबॉर्डिनेट्स के सामने, क्यों? Because you are not well prepared, आपने अपना होमवर्क ठीक से कंप्लीट किया नहीं। सो इन्फ्लुएंस आप तभी कर पाएंगे अपने सबॉर्डिनेट को जब आप सुपर कॉन्फिडेंट होंगे। आपको पहले पता होना चाहिए ऑर्गेनाइजेशन का गोल क्या है, आप उसे कैसे अचीव करवाएंगे। And same things you need to talk to your subordinates basically. तो लीडर के पास अगर इफेक्टिव communication नहीं है तो मोटिवेट करना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन हो जाता है बच्चों। क्विकली अपडेट दिस. चलिए, रूट ऑफ कोऑर्डिनेशन। कोऑर्डिनेशन करने के लिए communication होना बहुत जरूरी है भाई। सही एक्सप्लेनेशन आप दें गोल्स का, आप बता रहे हैं कुछ और बट काम चाहते हैं कुछ और, कितना वो अचीव हो गया। अलग-अलग लोगों को अलग-अलग डिपार्टमेंट बच्चों अलग-अलग तरीके से मोटिवेट करना पड़ता है। सेल्स का पर्सन है, मार्केटिंग का एम्प्लॉय है, उसको पैसे से मतलब है। जो ऑफिस में बैठ रहा है, बैक ऑफिस संभाल रहा है, ऑपरेशंस डिपार्टमेंट है, ऑफिस को जनरली ऑपरेशंस डिपार्टमेंट बोला जाता है कॉर्पोरेट वर्ल्ड में चल रहा है। कोई आपसे बोले कि मैं बैंक में हूं और मैं ऑपरेशंस में काम करता हूं, तो इसका मतलब मत समझिएगा कि बैंक की नौकरी खत्म करने के बाद वो हॉस्पिटल जाता है किसी को ऑपरेशन करने, ऐसा कुछ नहीं है। ऑपरेशंस का मतलब ऑफिस वर्क होता है बेसिकली। तो उन लोगों को एनवायरनमेंट ऑफ वर्किंग अच्छा चाहिए, उनका एसी बढ़िया काम करे, हर दो घंटे में उनको एक चाय मिलती रहे, ऑफिस में उनका खाना पीना ठीक रहे। But those people who are into marketing department and जो सेल्स का काम देखते हैं, इनको मतलब इनकी कमीशन बढ़िया हो, इनको बोनस अच्छा मिले, इनको इंसेंटिव मिलता रहे। जितना आपको इनसे बाजार ट्रैवल करवाना है करवा लीजिए, not an issue as such. So there it is set children, coordination तभी होगा जब आपका communication ठीक होगा। Communication गड़बड़ तो कोऑर्डिनेशन भी गड़बड़।
Yes sir.
सो मैस्लो का हायरार्की चार्ट तो सबसे पहले आपको पता ही था बच्चों। साइकोलॉजिकल नीड्स क्या होती हैं? रोटी, कपड़ा, मकान। सेफ्टी नीड्स, आप जिस घर में रह रहे हो सेफ हो, जो आपकी जॉब है वो थोड़ी सी सिक्योर हो। आपको बिलोंगिंगनेस होनी चाहिए अपने ऑर्गेनाइजेशन से। ऑर्गेनाइजेशन कुछ ऐसा करे कि आपको लगे हाँ भाई ये लोग मेरे पे बहुत भरोसा करते हैं। देयर आफ्टर इज्जत चाहिए आपको, इट इज एस्टीम नीड्स। और उसके बाद थोड़ी सी मॉरलिटी वगैरह, आपको थोड़ा सीनियर प्रमोशन दे दिया गया, that is called as self actualization. तो इसी के साथ बच्चों आपका एक particular section and the chapter called directing with all management features gets completed.